भगवान कहते हैं अपने घर पर चाहे गरीब से गरीब व्यक्ति आए, भले वो डोनेशन लेने आए, समझ लो ऐसा भी हो सकता है वो हमारे घर पर दान डोनेशन दक्षिणा लेने आया हो, ऐसा हो सकता है, लेकिन इसके बावजूद आप उसे दान दे या ना दे, पर सम्मान में कभी कमी मत आने दीजिएगा। आप उसे दान दे या न दे आपकी मर्जी है, आपके हाथ में छूट हो तो उसको 2000 का सधर्मी भक्ति का लाभ मिल जाएगा, सहयोग कर देना। और लगता है छूट नहीं है तब भी उसको सम्मानपूर्वक विदा करना कि भैया आज मेरे हाथ में छूट नहीं है, पर जिंदगी में कभी हुई तू मांगने नहीं आएगा, मैं तेरे घर पर देने के लिए आऊंगा। पर भैया आया है ना, कुछ भी ले, नाश्ता कर ले, खाना खा के चला जा। अरे वो भूखा था तभी तो आपके घर पे रुपये मांगने आया, नहीं तो कौन किसके घर पर मांगने जाता है। और अगर वो मांगने आया था, आपने कुछ नहीं दिया, पर एक समय का उसको भोजन करा के सम्मान पर उसको विदा किया, वो जीवन भर याद रखेगा। ये ऊंचे घर की पहचान होती है। क्या है? ये ऊंचे घरों की पहचान होती है। ये नहीं कि चार मंजिला मकान की ऊंचे महंगे ग्रेनाइट के पांच पांच लाख के बाथरूम की इटली की टाइलें लगी है, ऊंचे घर की ये पहचान नहीं होती। जहां अतिथि के साथ सम्मानपूर्वक व्यवहार किया जाता है, गौरव के साथ व्यवहार किया जाता है, ये ऊंचे घर की पहचान होती है। पांचवी बात जो मैं आपको कहना चाहूंगा वो है अपने नेचर को हमेशा सॉफ्ट रखिए। इससे आप दूसरों के दिलों में जगह बनाएंगे। किसको सॉफ्ट रखिए? नेचर को, क्योंकि हमारा नेचर ही हमारा फ्यूचर बनाता है। अगर नहीं पड़ता है तेरा दूसरों पर प्रभाव तो कुछ मत कर, सुधार ले अपना स्वभाव। अगर स्वभाव तेरा सुधर गया तो प्रभाव अपने आप पड़ जाएगा। नेचर तेरा सुधर गया तो फ्यूचर अपने आप सुधर जाएगा। आदमी को अपने नेचर को बहुत सॉफ्ट रखना चाहिए। सामने वाला क्या है, फूटे करम उसके, उसकी किस्मत वो जाने, कहां कहां किस किस के पीछे अपन जाते रहेंगे। मेरा नेचर सॉफ्ट है, पधारे साहब, स्वागत है साहब आपका, बहुत खुशी की बात है। इससे होता क्या है, ऐसा नहीं कि सामने वाला खुश होता है, इससे हमारे कर्म का बंधन नहीं होता है, हमारे दोष का बंधन नहीं होता है, हमारे माथा फोड़ी नहीं होती है, हमारी टेंशन नहीं रहती है। <laughs> और साहब पधारो साहब, आनंद है, ये बहुत है। समझ लो जो मुझे नहीं चाहता, मुझे पता है ये बाहर में मेरे लिए उल्टी सीधी बात भी करता होगा, मुझे पसंद भी नहीं करता है, पर वो हमारे यहाँ आया है, मेरे पास दो विकल्प, मैं भी मुंह फुलाकर बैठ जाऊं, कहाँ दिक्कत है, हा? पर मुंह फुलाने से, मुंह सुझाने से, मुंह चढ़ाने से कभी समस्याओं का समाधान नहीं होता है। समस्याओं का समाधान तब होता है जब हम उसके साथ मिठास से पेश आएंगे, मुस्कुरा कर पेश आएंगे। हम तो मन से मुस्कुरा रहे हैं, वो कृत्रिम मुस्कुरा रहा है, पर दोनों के चेहरे पर मुस्कान आ गई। आज नहीं तो कल रिश्तों में मिठास भी आ जाएगी।
छठी बात जो जीवन में जोड़ने लिए है वो है सबके साथ हमेशा विनम्रता से पेश आए। ये जीवन के वे सद्गुण हैं जो इंसान को महापुरुष की श्रेणी में लेकर आते हैं। ये जीवन के वे सद्गुण हैं जो आम इंसान को जमीन से आसमान तक पहुंचाते हैं। मैंने छठी बात कही और वह है सबके साथ बहुत विनम्रता से पेश आओ। मैं कभी किसी की निंदा नहीं करूंगा, मैं कभी व्यंग्य की भाषा नहीं बोलूंगा, मैं कभी हल्के शब्दों का इस्तेमाल नहीं करूंगा। मैं जब भी बोलूंगा शालीनता की भाषा बोलूंगा, विनम्रता से पेश आओ। पधारो साहब, स्वागत है साहब, बहुत खुशी हुई आप पधारिया। अकड़ के मत रहो, क्या अकड़ के मत रहो, थोड़ा झुककर रह जाओ, थोड़ा विनम्र बनकर रह जाओ। पधारो साहब, बहुत खुशी की बात है। समझ लो आप किसी ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं, ट्रस्ट की मीटिंग बुलाई है, अब आपको पता है कि वे जो दो मानवभाव है, आप जो भी बात करो वो हमेशा ट्रस्ट में काटते हैं। आप कहेंगे हम ये करें, वो कहेंगे नहीं नहीं ये भी नहीं करना। आप जो भी सुझाव देंगे उनका काम है काटना, ठीक है, आपको पता है। और वो मीटिंग में लेट भी आएंगे और आकर के हर बात को काटेंगे, हर मीटिंग को बिगाड़ेंगे। आप इस बार प्रयोग करके देखना, आप अगर ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं, आपको पता है ये जो दो लोग आते हैं ये हमेशा बिगाड़ा करते हैं, वो जैसे ही आए ना खड़े होना, दरवाजे जाना, ओ पधारो सा, अरे मैं आप ही इंतजारी कर रहा था, आप नहीं आओ तो मीटिंग क्या शुरू करा सा, पधारो पधारो पधारो। और ये लेते हुए बिल्कुल अपने बगल वाले आसन में उनको बैठाना, पधारो पधारो, विराजो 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 सा, पधारो, घनी खुशी हुई आप पधारे से घना आनंद आयो, बहुत खुशी की बात है, मैं आप इंतजारी कर रहा था, आप आओ तो बस मीटिंग शुरू करना ताकि निर्णय करना, बिना आप सलाह लिया निर्णय किया करना सा, बताओ। आप क्या समझते हैं? वो सोच के कुछ आया होगा और उसको सुधरने में एक मिनट काफी है। आपका यह सम्मान भरा व्यवहार, अब उसके हिम्मत ही नहीं हो सकती कि वो कहे नहीं नहीं इनका कहना गलत है। और जब आपने उसको इतना सम्मान दे दिया, अब वो दस लोगों के बीच आपकी बात को काटे कहां संभव है? वो झट से कहेगा नहीं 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 नहीं, आप जगह छगन सा गए वो बिल्कुल सही है, होगा ना। बस खास बात यह नहीं कि वो कौन है, खास बात यह कि मैं कौन हूं। मैं अपने आप को नहीं गिरने दूंगा। वो कौन है उसने साबित कर दिया, कई बार मीटिंगों में वो साबित कर चुका है कि वो क्या है, उसकी क्या औकात है, उसका क्या नजरिया है, उसका क्या दृष्टिकोण है, उसकी क्या गतिविधि है, वो हर मीटिंगों में साबित कर चुका है। अब मुझे साबित करना है कि मैं उसके साथ भी कैसे पेश आ सकता हूं। मैं उसको भी पॉजिटिव बनाऊंगा, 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 आज नहीं तो कल बनाऊंगा, पर उसमें नेगेटिव दृष्टि के आदमी को भी पॉजिटिव बनाऊंगा। और ये काम हमारा नजरिया करेगा। भगवान हमें सातवीं बात कहते हैं, मुंह से जो भी बात बोलें उसे पूरा जरूर करें, केवल बोलने के सूरवीर न रहे। क्या? हाँ वो जैसे हाँ, नहीं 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 नहीं, वचन जीवन में दो चीज सीखो, भगवान राम से सीखना हो तो वचन को निभाना, और भगवान महावीर से सीखना हो तो संकल्प को निभाना। हम्म? ये दो चीजें दो महापुरुषों से सीखिए, क्योंकि इन्होंने पूरे जीवन भर तक अपना पूरा जीवन इसी के लिए जिया था। राम का पूरा जीवन वचन की मर्यादा का प्रमाण है, और भगवान श्री महावीर का पूरा जीवन संकल्प, जो संकल्प कर लिया उससे वापस कभी डिगे नहीं हो।
अगर निकल पड़े साधना के रास्ते पर तो कभी मुड़ के न देखा। अगर संकल्प कर लिया कि आजीवन मौन रखूंगा तो मौन रहा, जब तक परम ज्ञान न मिल गया मौन रहे। अगर संकल्प कर लिया मैं कर पात्र में भोजन करूंगा तो कर पात्र में भोजन किया। अगर संकल्प कर लिया मैं गृहस्थ की जी हजूरी नहीं करूंगा तो नहीं किया। अगर संकल्प किया उन्होंने कि मैं अनचाही जगह पर नहीं ठहरूंगा तो नहीं ठहरे। भगवान राम वचन के धनी थे और भगवान श्री महावीर संकल्प के धनी थे। तो कहते हैं बोलने से पहले सोच लो, पर जो बोला है उसे मर के भी पूरा करो। अगर आपने कह दिया मैं तुम्हारे ये काम कर दूंगा, अब उसके रास्ते मत निकालो, मारो बेटा तो मानियो को नहीं, मारी धर्मपत्नी मना करे, नहीं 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 नहीं, अब मैं मर के भी पूरा करूंगा। जबान अगर खोल दी है, मुंह से अगर बोल दिया है, अब ठीक है, तुम्हारा मन माने ना माने, तुम्हारा मन साक्षी न दे, अगर तुमने नहीं किया तो ये तुम्हारी कमजोरी होगी। अगर हमने मुंह से बोलने के बाद अपने वादे को पूरा नहीं किया तो सामने वाला हमारे भरोसे रह गया और ये हमारी सबसे बड़ी कमजोरी होगी। भगवान हमें आठवीं बात कहते हैं, कभी भी किसी भी धर्म पंथ परंपरा की मजाक मत उड़ाओ। आपको जो करना है आप अपने धर्म की आराधना करो, आपकी इच्छा है मेरे ये ये मुझे गुरु महाराज ने धर्म बताया मैं वो करूं, पर किसी और जो कर रहा है उसके मजाक मत उड़ाओ। जैसे किसी ने उपवास किया, अब समझ लो भूल से उपवास में उसको गुस्सा आ गया, मजाक मत उड़ाओ और कहीं उपवास करिए, हाका हुक्का तो छुटिया को नहीं थारा उपवास कहीं नहीं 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 करके देखो तुम उपवास, पता लग जाएगा। हाका हुक्का तो कल भी करता था, आज भी कर रहा है, कल भी करेगा, और आप भी तो हाका हुक्का कर रहे थे, पर उसने उपवास किया, ये प्लस बात है ना। पर हम जड़ से कह देते हैं कहीं तेले रो कहीं मतलब ये तेलो करे तेलो करे, थारो गुस्सा तो छुटियो को नहीं, कहते हैं ना, नेगेटिव टिप्पणी मत करो। कभी भी किसी की धार्मिक आराधना की खिल्ली मत उड़ाओ। आपकी परंपरा है, आपको ऐसा करना, आप आराम से करो, पर दूसरा अगर किसी और परंपरा से और पद्धति से और तरीके से धर्म की आराधना कर रहा है तो प्लीज उस पर टिप्पणी मत करो, उसकी आलोचना मत करो, उसकी मजाक मत उड़ाओ। समझ लो आपकी परंपरा है, हम ये ये तरीके से धर्म आराधना करते हैं, उसकी परंपरा वो वो तरीके से, हाँ भैया हम आपके मार्ग की भी अनुमोदना करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हमने भक्ति का मार्ग लिया, आपने आराधना का मार्ग लिया, किसी ने संगठन का मार्ग लिया, किसी ने क्रिया का मार्ग लिया, ये सब मिले तभी तो जैन धर्म बना है। ये अलग अलग परंपराएं हैं, किसी परंपरा में भक्ति को जोड़ दिया गया, किसी परंपरा में क्रिया को जोड़ दिया गया, किसी परंपरा में आराधना को जोड़ दिया गया, किसी परंपरा में सामायिक व्रतों को जोड़ दिया गया, किसी परंपरा में संगठनों को जोड़ दिया गया। इन सबको मिला लो तो धर्म का मूल स्वरूप बन जाए। तो मैं अनुरोध करना चाहूंगा आप लोगों से और खुद से भी, आप अपने धर्म के स्थान के आगे से जाएं, हाथ जोड़कर जाइए, पर किसी दूसरे के धर्म के स्थान से आगे से जाएं तो अकड़ के मत जाइए, क्योंकि वहां भी लोग इबादत करते हैं, वहां भी लोग आकर भगवान की पूजा करते हैं, वहां भी लोग आकर ईश्वर को याद करते हैं। तरीका आपका अलग है और उनका अलग है।
पर आप अपने धर्म के आगे तो यूं यूं करें और किसी और का धर्म स्थल आए तो आप अकड़ करते हैं, नहीं नहीं, वहां भी विनम्र होकर जाइए, क्योंकि वो भी वो इबादत गाह है, वो भी वो परमात्मा की जगह है, उसका तरीका अलग है, पर वहां भी लोग प्रभु को याद करते हैं, अपने प्रणाम समर्पित करते हुए। दसवीं बात जो मैं कहूंगा वो है, भोजन करते समय कभी भी नुक्ताचीनी मत निकालिए। नुक्ताचीनी का मतलब है टिप्पणियां मत कीजिए। कहीं अड़ी कहीं सब्जी बनाई है, तू आज तक सीखी को नहीं सब्जी बनानी, रोज बनावे तो भी कहीं एड़ी कहीं दाल बनाई है, फुल्का कहीं बनाया है, नहीं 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 नहीं, भोजन को हमेशा मौन पूर्वक कीजिए, टिप्पणी मत कीजिए। भोजन करने के बाद उनको सलाह दे दीजिए कल से ऐसा बनाना, पर भोजन करते समय भगवान ने कहा है मौन पूर्वक भोजन करो। आप तीन दिन मौन पूर्वक भोजन करके देख लो, अगर चौथे दिन आपकी थाली में बिल्कुल व्यवस्थित खाना ना आ जाए तो मुझे कहना, क्योंकि आपने खाना खाया, पीछे आपकी धर्मपत्नी, आपकी बहन, आपकी माँ ने भी खाया, देखा कड़ी फीकी थी पर भैया ने कोई नहीं बोला, दाल थोड़ी जल गई थी पर पापा जी ने कुछ भी प्रतिक्रिया नहीं की। अब तीन दिन बाद जब वो आपको खाना परोसेगी तो क्या करेगी, पहले चक चक के परोसी, अरे वो तो कुछ बोलते भी नहीं नमक कम है कि ज़्यादा, वो तो कुछ बोलते भी नहीं खटाई कम है कि ज़्यादा, वो तो कुछ बोलते भी नहीं कि दाल चिपक गई कि नहीं चिपक गई। फिर वो चेक करके आएगी, हो गया ना पूरा खाना सुधर गया। केवल खुद को तीन दिन सुधरना पड़ा, भविष्य का खाना पूरा सुधर गया आपका। तो भोजन करते समय किसी भी भोजन सामग्री को प्रभु का प्रसाद मानिए, उस पर नुक्ताचीनी मत कीजिए। और हाँ, अगर हो सके क्रोध का जब वातावरण बन जाए तो खुद को शांत रख लीजिए। सौ विपत्तियों से बचने का सरल उपाय है, जब कहीं क्रोध का, ये छोटे छोटे मंत्र हैं पर आप इन्हें जीवन में जोड़ कर रख रखेंगे ना, टिप्स से जोड़ कर रखेंगे, आप इनके इनको बार बार आप सुनेंगे तो आपको लगेगा कि ये जीवन के मंत्र बन गए। और वह जब क्रोध का वातावरण है खुद को शांत कर लो, ठीक है, आप छोटा सा प्रयोग करके देखना। <laughs> ठीक है, उन्होंने कह दिया सो कह दिया, कोई बात नहीं भाई, उन्होंने बोला मैंने नहीं लिया। आपको पता है जब हम आपके घर पर गोचरी लेने के लिए आते हैं और आप कहते हैं बाप जी ओ लो ओ लो ओ लो ओ लो ओ लो, मतलब ये लो ये लो ये लो ये लो, और वो चीज हमें नहीं चाहिए तो हम वापस क्या बोलते हैं? हाँ बिल्कुल बढ़िया वाला शब्द निकाला आपने, खप नहीं है। बस मैं आपको यही तो गुरुजनों का मंत्र जीवन में देना चाह रहा हूं। जैसे हम आपके घर पर गोचरी आहार के लिए आते हैं और आप कहते हैं बाप जी ओ लो ओ लो तड़ियो लो बाप जी मिठाई लो, तब मुनिजनों को नहीं लेता हूं, नहीं होता है, तो वापस क्या बोलते हैं, नहीं भाई नहीं खप नहीं है। बस अब जब भी कोई आदमी आप पे गुस्सा करे, टेढ़ा बोले, होला करे, चीचा करे, ऊआ करे, तो सीधा बोलना भैया हमारे खप को नहीं। जहां खप नहीं वहां खपत नहीं। ये जीवन का मंत्र जोड़ लो भाई, मारे खपे को नहीं। वो यूं बोलियो थे यूं क्यों करियो, थे यूं क्यों करियो, थे हर समय भाई तू जी को बोले मारे खप नहीं रे, अभी मारे खप को नहीं। और जैसे ही आपने कहा खप को नहीं कि खप को नहीं कहते ही खपत भी को नहीं।
जब खप को नहीं तो खपत भी को नहीं, मारे नहीं खपे भाई, तू तो बोलियो पर मारे नहीं खपे। और वो बोल के चला भी जाए ना, तब यही सोचो मारे तो खपियो ही को नहीं, तो हमारे पास आयो ही को नहीं, तो वापस उन्होंने खा नहीं रहे हो। मैं आप रे घरे गोच लेवन आया, आहार लेवन आया, और आपके बाप जी आ सब्जी लो बा, सब्जी लो बा, सब्जी लो, मैं दो सब्जी ली और दो सब्जी छोड़ने आया, जिको ली बा मारे खने आई, जिको छोड़ने आया बा थारे खने रही। आपने दो टेढ़ा शब्द किया, मैं लिया तो मारा और नहीं लिया तो वापस थारा रा थारा। तो जीवन विज्ञान ये हमें कहता है, अगर आप आनंद भरी जिंदगी जीना चाहते हैं तो जहां जहां क्रोध कषाय का वातावरण हो वहां प्रतिक्रिया से मुक्त रहो, वहां वापस टेढ़ा मेढ़ा मत बोलो, वहां अपने आप को शांत रख लो। अगर आप पांच मिनट वहां शांत रहने में सफल हो गए तो आपके चौबीस घंटा शांति में बीतेंगे। कितना मिनट? केवल पांच मिनट अगर आप शांति में जी लिए तो आपके चौबीस घंटा शांति से बीत जाएंगे। और जो मैं अंतिम तीन चार बातें कहकर आप लोगों को खड़ा करूंगा, और वो है हमेशा दूसरों का सहयोग जरूर कीजिए। और कुछ नहीं, दो बिस्किट के पैकेट बांट दिए, और कुछ नहीं गाय को दो रोटी खिला दी, और कुछ नहीं एक गाय को दस रुपए का चारा खिला दिया। हमने किसी का पेट भरा। साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, आगे मैं भी भूखा ना रहूं। अब अंतिम लाइन बोलो, साधु न भूखा जाए। साईं इतना दीजिए, हे भगवान मुझे इतना सा धन दे दे कि मेरे कुटुंब का मैं पालन पोषण कर लूं। केवल इतना ही नहीं, मैं भूखा न रहूं, केवल इतना ही नहीं, घर पर कोई आ जाए मांगने वाला तो वो भूखा, वो भूखा ना जाए, वो, वो उसको ना न कहना पड़े। बस भगवान मुझ पर इतनी मेहरबानी करके रखना, इतनी कृपा बनाए रखना, हे प्रभु मुझ पर इतनी मेहरबानी बनाए रखना कि जब कभी मेरे यहां पर कोई याचक आ जाए, मैं ना कहने के बजाय हाथ से जवाब दूं, कभी भी जबान से जवाब ना दूं। क्या कहा मैंने? घर पर कभी कोई आ जाए, मुझे जबान से उसको जवाब ना देना पड़े, हमेशा किससे जवाब दूं? हाथ से उसको जवाब दो। साईं बस इतनी कृपा बनाए रखना। और हमेशा तीन बातें और अंतिम कहकर आपको खड़ा कर रहा हूं, वो है समय के हमेशा पाबंद रहिए। यह आपके जीवन की खास पहचान होगी। क्या रहो? समय के हमेशा पाबंद रहो। अगर आपने कहा मैं नौ बजे पहुंच रहा हूं, बिल्कुल नौ बजे पहुंचिए। अगर आप समय के पाबंद रहेंगे, हमेशा याद रखना, अगर आप समय का साथ देंगे तो समय आपका साथ देगा, आप समय को पीछे छोड़ेंगे, समय आपको एक दिन पीछे छोड़ देगा। हाथ में घड़ी इसलिए नहीं पहनते, हमें टाइम देखना है, हाथ पर घड़ी इसलिए पहनते हैं क्योंकि हमें टाइम पर चलना है। बड़ों के मान सम्मान में कभी भी कमी मत आने दीजिए। ये आपके घर की कुलीनता भी है और आपके जीवन का गौरव भी है।
उनसे जबान मत लड़ाइए। पूरी दुनिया को अपना ज्ञान बांटिए, पूरी दुनिया से माथा पूरी कीजिए, पूरी दुनिया को समझिए, समझाइए, पर जिन्होंने आपको जीवन दिया, जीवन की सारी व्यवस्था दी, उन दादा दादी मम्मी पापा से ज्यादा बहस मत कीजिए। ठीक है पापा जी ऐसा करना है, नो प्रॉब्लम। आपको दुनिया में कैसे जीना है आप पूरा जी लो, पर उनके सामने अगर उन्होंने कहा ऐसा करना है, हुक्म बाबा जी हम ऐसा ही करेंगे। आपके मन की चलाने के लिए आपके पास तीस साल है, पर दादाजी के मन की चलाने के लिए आपके पास केवल तीन साल है। अब वो कितने जिएंगे? नब्बे साल के हो गए हैं, पिचानवे जी लेंगे, सत्तानवे जी लेंगे, अट्ठानवे जी लेंगे, कोई एक सौ बीस साल तो जीने वाले है, है नहीं है। तो उनके उनके हाँ दादाजी जैसा पापा जी आपने जो बोला, और जरूरत पड़ने पर घर के बाकी सदस्य को जो दादी माँ कहे ना, बस अपन को वो करना है, पूछ लो दादी माँ क्या कहते हैं वो करना। बड़ों का कहना मानकर अगर आपने उनको खुशियां दे दी, वो खुशियां आपके आने वाले कल को काम आएगी। तो बड़ों के मान सम्मान, मान मर्यादा, अगर उनकी इच्छा है कि घर में ऐसा पहनावा पहना जाए, पहन लो। अब आप अपनी ज्यादा बुद्धि उन पे मत लगाओ। अगर आपने ये शुरू किया कि मैं दादी मां को सुधारूंगी तो आप फेल हो जाओगे। हाँ, घर तब स्वर्ग बन जाएगा जब आप खुद सुधर जाएंगे। आप सोचो मैं दादा साहब को सुधार के रहूंगा, नो, गलत है, आप रॉन्ग। आप अपने आप को सुधार लो, उनके अनुसार डालो। ठीक है दादा साहब आप कहते हैं ऐसा करना, नो प्रॉब्लम, हम ऐसा ही करेंगे। बड़ों का वो हर कहना मान लो। मंत्र नोट कर लो, जिस मंत्र को मैंने जीवन भर अपने साथ जिया, अपने पूज्य पिताजी और माताजी महाराज के साथ, मैं वो मंत्र आपको दे रहा हूं, और वह है बड़ों की वो हर बात को मान लो जिसमें आपका कोई बहुत बड़ा नुकसान ना होता हो। वो के डब्बो उठा रख दो तो उनसे बहस मत करो, क्यों रखा डब्बो नीचे पड़ी, आपने क्या तकलीफ है? ना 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 ना, उनको क्या तकलीफ है ये सोचने का अधिकार ना मुझे है ना आपको है। अगर उन्होंने कहा डिब्बा वहां रख दो, हुक्म मासा ऊपर रख दिया, आपका इसमें कोई नुकसान हुआ नहीं हुआ ना। वो बड़ों की हर बात मान लो जिसमें आपका कोई बहुत बड़ा नुकसान ना हो, और आपको लगता है बहुत बड़ा नुकसान है तो एक बार उनसे सलाह ले लो कि पापा जिसमें बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। पर छोटी मोटी बात पर उनसे बहस करने के, वो कहते हैं फ्रिज यहाँ की बजाय यहाँ रख दो, और वो कहते हैं किचन में ये ये चूल्हा इधर की बजाय यहाँ रख दो, वो कहते हैं थालियाँ यहाँ की बजाय वहाँ सजा दो, और वो कहते हैं ये पंखा फालतू चल रहा है उसको बंद कर दो, और वो कहते हैं मौसम ठीक है एसी बंद कर दो, इसमें आपका क्या बिगड़ रहा है? बजाय कि उनसे बहस करके खुद का माथा भी खराब करो और उनका भेजा भी खराब करो, इसकी बजाय सबसे बढ़िया है हाँ दादू साहब बिल्कुल बिल्कुल अभी करना। मैंने इस मंत्र को जीवन भर जिया अपने बड़े बुजुर्गों के साथ, और इसलिए हमेशा हमारी शालीनता और हमारे प्रेम भरे व्यवहार में कभी कमी नहीं आई, क्योंकि जो उन्होंने कहा ठीक है साहब, वो कहते हैं ऐसा कर लो ऐसा कर लो, कहाँ दिक्कत है। आज एक बात बताओ, हमारे पिताजी महाराज ऊपर गए, देवलोक हो गया, हमारे माताजी महाराज भी देवलोक हो गया। आज हम अपना मन चाह जी सकते हैं ना, पर अगर उस समय हमने उनका चाह जी लिया तो हमारा क्या बिगड़ गया। मन चाह जीने के लिए पूरी जिंदगी है, पर बड़े बुजुर्गों की चाह जीने के लिए थोड़े से वर्ष है आपको। अगर आपने उनको खुशियां दे दी, ईश्वर आपको खुशियां देगा। अगर आपने उनका मन दुखा दिया, आप क्या समझते हैं माफ कर दिए जाओगे?
क्या समझते हैं आप कि आप उनका मन दुखाकर खुद सुखी हो जाओगे? उनके कांटे बोकर आप गुलाब का फूल पालोगे? क्या सोच रहे हैं आप कि उनके मन को तड़फा कर आप अपना बुढ़ापे को सुखमय बना लोगे? ना बाबा ना, सौ सौ गुना लौट कर आती है हर चीज, सौ सौ गुना, सौ सौ। मैं इसलिए आप लोगों को विनम्र अनुरोध कर रहा हूं, मैं कोई प्रवचन उपदेश में नहीं दे रहा हूं, मैं खुद इन बातों को जो बोल रहा हूं उन्हें जीने की कोशिश करता हूं। इसलिए आपको वो कहना ना, घर के सदस्य बनकर आपको जो बातें बांट रहा हूं, मैं अनुरोध करूंगा बड़े बुजुर्गों की मान मर्यादा, कान कायदा, भाषा, इज्जत, व्यवहार, बोल चाल जिंदगी में याद रखना। दो चीज हमेशा लौट कर आती है, इज्जत और नंबर दो धोखा। ये लौट कर आते हैं। अगर आपने किसी को इज्जत दी तो वापस इज्जत भी पाओगे, और किसी का आपने अपमान या धोखा किया तो वापस वो भी लौट कर आएगा। अंतिम बात कहकर आप लोगों को अब आज की बात पूरी कर रहा हूं, और वो है जीवन के प्रति हमेशा पॉजिटिव रहिए। बोलो, मुंह से बोलो, जीवन के प्रति हमेशा सकारात्मक रहे, पॉजिटिव है हर पहलू पर। जब जो घटित हो गया उससे दुखी मत हो, क्लेश मत हो। अनचाहा हुआ तब भी आनंद लीजिए। मुंह से बोलिए, मंत्र है, अनचाहा हुआ तब भी आनंद लेंगे और मन चाहा हुआ तब भी आनंद लेंगे, क्योंकि परिस्थिति तो हमारे हाथ में नहीं थी, पर मन स्थिति हमारे हाथ में है। नीचे जाने के बाद क्या परिस्थिति रहेगी मेरे और आपके हाथ में है क्या? है? मैं जब नीचे उतर जाऊंगा, अपन जब बाहर निकलेंगे तो कौन सी परिस्थिति रहेगी हमारे हाथ में नहीं है। परिस्थिति बिगड़ेगी कि बनेगी ये मेरे हाथ में नहीं है, पर बिगड़ती ही परिस्थिति में मेरी मनस्थिति को मैं अच्छा बनाकर रखूं। ये परिस्थितियां तो हमारी भी बिगड़ती है, परिस्थितियां महापुरुषों की भी बिगड़ती है। फर्क केवल इतना है, उनकी केवल परिस्थिति बिगड़ती है पर मनस्थिति नहीं बिगड़ती। हमारी परिस्थिति बिगड़ते ही मनस्थिति बिगड़ जाती है, बस यही मन का दोष हो जाता है। मैंने सहज में कुछ अच्छी बातें जीवन के साथ रोजमर्रा की जिंदगी में जोड़ने के लिए अनुरोध की, और ये बातें अगर हम जोड़ते हैं तो आत्म कल्याण तो है ही, साथ में जीवन का भी कल्याण है।